हेलो बच्चों, क्लास सेवन। बेटा आज आपका ना ये रिवीजन रिवीजन वर्क है किसके बारे में एसएसटी से संबंधित है। इस रिवीजन वर्क में आपको ये बताया जाएगा कि आपका जो Post Mid Term Exam शुरू होने वाले हैं, इसमें आपका एग्जाम का जो पेपर का पैटर्न होगा वो कैसे होगा। ठीक है बेटा, आप इस वीडियो को ध्यानपूर्वक सुनेंगे और कहीं पे कोई भी दिक्कत हो, डाउट हो तो आप मुझसे पूछ लेंगे। ठीक है बेटा, सबसे पहले हमारे है ना क्या आएंगे एमसीक्यू। एमसीक्यू पढ़ेंगे। कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार का निर्माण कब कराया था? ग्यारह सौ निन्यानवे में कराया था। सेकंड है आपका आठवीं और अठारहवीं शताब्दियों के बीच राजाओं तथा उनके अधिकारियों ने कितनी तरह की इमारतों का निर्माण किया था? तो उन्होंने दो तरह की इमारतों का निर्माण किया था। नेक्स्ट है बेटा आपका मध्यकाल में पांचाल अर्थात विश्वकर्मा समुदाय में कौन सा समूह शामिल नहीं था? तो उसमें बुनकर है ना शामिल नहीं थे। फोर्थ है आपका चोल काल में लुप्त मोम तकनीक का प्रयोग किसके निर्माण के लिए किया जाता था? कांस्य मूर्तियों के निर्माण में किया जाता था। फिर नेक्स्ट है बेटा गोंड राज्य गढ़ कटंगा का उल्लेख किस पुस्तक में किया गया है? तो वो अकबरनामा पुस्तक में किया गया था। अकबर के शासन में पंद्रह सौ पैंसठ में आसिफ खां के नेतृत्व में जब मुगल सेना ने गढ़ कटंगा पर हमला किया तब उनका सामना किससे हुआ था? रानी दुर्गावती से हुआ था। एक विज्ञापन का कितना मूल्य होता है? तो कितना मूल्य होता है बेटा? फाइव हंड्रेड से लेके एट थाउजेंड तक होता है। सार्वजनिक विरोध विरोध कैसे किया जाता है? रैली का आयोजन करके, हस्ताक्षर अभियान चलाकर, सड़कों को अवरुद्ध करके या उपरोक्त सभी। तो सारे ही है ना ऑप्शन, इसमें करेक्ट ऑप्शन क्या है? उपरोक्त सभी। लहरिया नामक समाचार पत्र कौन से राज्य से संबंधित है? तो कौन से राज्य से संबंधित है बेटा? वो उत्तर प्रदेश से। किसने प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार किया था? गुटेनबर्ग ने किया था। वायुमंडल की परतों में जब हम ऊपर जाते हैं तब वायु दाब क्या होता है? घटता है। जब वृष्टि तरल रूप में पृथ्वी पर आती है उसे हम क्या कहते हैं? वर्षा कहते हैं। नेक्स्ट है आपका शंकुधारी वन की एक महत्वपूर्ण वृक्ष प्रजाति क्या है? चीड़ है। स्टेपी घास स्थल पर पाए जाते हैं। कौन कहाँ स्टेपी घास स्थल कहाँ पाए जाते हैं? मध्य एशिया में पाए जाते हैं। एमसीक्यू है। फिर उसके बाद बेटा आपके आएंगे क्या आएंगे? मैचिंग है ना, आपको जो भी करेक्ट है ना वर्ड उसको उससे मैचिंग करेंगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपका वालरस है, वालरस क्या है? एक ध्रुवीय जानवर है। देवदार का वृक्ष क्या है? नरम काष्ठ पेड़ है, है ना। इस तरह से आप बेटा है ना मैचिंग है ना अच्छे से ध्यान कर देंगे और लर्न कर लेंगे। उसके बाद आपके एग्जाम में आएंगे फिलअप्स, जैसे कि राजेश्वर मंदिर डैश में बनाया गया था। कब बनाया गया था? ग्यारहवीं सदी में बनाया गया था। अजमेर सूफी संत डैश से संबंधित है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती से संबंधित है। हम्पी डैश साम्राज्य की राजधानी थी, कौन से? विजयनगर।
हालैंड वासियों ने आंध्र प्रदेश में डैश पर अपनी बस्ती बसाई। कौन सी? मछलीपट्टनम पर बसाई। फिर उसके बाद बेटा आपके आएंगे राइट रॉन्ग भी आएंगे, जैसे हम राजेश्वर मंदिर के मूर्तिकार का नाम एक शिलालेख से जानते हैं, राइट है, है ना। सौदागर लोग काफिलों में यात्रा करने की बजाय अकेले यात्रा करना अधिक पसंद करते थे, गलत है, वो तो लोग काफिलों में यात्रा करते थे। काबुल हाथियों के व्यापार का मुख्य केंद्र था, तो सही है। सूरत बंगाल की खाड़ी पर स्थित एक महत्वपूर्ण व्यापारिक पतन, पतन है था, तो किसका क्या है? रॉन्ग, ये गलत है। फिर भी आपके ये ना दू-, दूसरे चैप्टर के हैं फिलअप्स हैं, है ना, आप इनको भी अच्छे से लर्न कर लेंगे। सेम वही राइट रॉन्ग है, ठीक बेटा। फिर आपकी मैचिंग जैसे गढ़ है, गढ़ किसकी से मैच होएगा? चौरासी से, टांडा किससे? कारवा से, कुल खेल से। इस तरह से आप है ना सारी मैचिंग को अच्छे से लर्न कर लेंगे। फिर आपके एग्जाम में क्या आएंगे? अति लघु प्रश्न उत्तर, जैसे कि तंजावुर नगर को जल की आपूर्ति कैसे की जाती थी? तंजावुर नगर को जल की आपूर्ति कुओं और तालाबों द्वारा की जाती थी। मद्रास जैसे बड़े नगरों में स्थित ब्लैक टाउन्स में कौन लोग रहते थे? ब्लैक टाउन्स में भारतीय व्यापारी, शिल्पकार, औद्योगिक मजदूर एवं अन्य क्षेत्रों में काम करने वाले मजदूर तथा कर्मचारी रहा करते थे। फिर आपका कंदा कंदरिया महादेव मंदिर का निर्माण किस शासक ने कराया था? चंदेल राजवंश के राजा धंगदेव ने कराया था। कुतुब मीनार की जो बाहरी मीनार की आकृति कैसी थी? घुमावदार तथा कोणीय आकृति थी। पश्चिम हिमालय में कौन सी जनजाति रहती थी? पश्चिम हिमालय में गड्डी गडरिये की जनजाति रहती थी। खाना बदोश कौन होते थे? खाना बदोश घूमतू हो, लोग होते थे। ठीक है बेटा, ये आपके अति लघु प्रश्न उत्तर हैं। मतलब आपको बेटा सारा कॉपी वर्क और बुक वर्क सब लर्न करना है, खाली यही नहीं कि रिवीजन वर्क आ गया हमें इसमें से लर्न करना है, ऐसा नहीं है। आपका जो एग्जाम पेपर है उसमें से आपकी सारी है ना बुक और कॉपी लर्न करनी, कहीं से भी कुछ भी आ सकता है। आपका जो ये रिवीजन वर्क है ये सिर्फ ये बताने के लिए है कि भाई आपका जो एग्जाम का पैटर्न होगा पेपर का है ना, किस तरह से आपका पेपर आएगा है ना, आपको इसे बताने के लिए बताया गया है। ठीक है, जैसे इसमें आपके उष्णकटिबंधन बंदी सदाबहार वन के दो दृढ़ काष्ठ वाले पेड़ों के नाम बताइए, एबोनी और महोगनी है। विश्व में किस भाग में उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन पाए जाते हैं? उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन मुख्यतः भारत, उत्तरी ऑस्ट्रेलिया एवं मध्य अमेरिका के बड़े हिस्सों में पाए जाते हैं। फिर आपका यह है सिविक्स है, सिविक्स में से है ना फिलअप्स आपको नोटबुक में कॉपी में कराए गए थे, आप उन्हें वहाँ से लर्न कर लेंगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल रोजी मैडम की कक्षा में बच्चों ने डैश का नर्स का चित्र, बच्चों ने किसका नर्स का चित्र बनाया था? महिलाओं का बनाया था। लक्ष्मी लाकरा डैश और आदिवासी परिवार से संबंध रखती थी। जो लक्ष्मी लाकरा थी वो कौन से परिवार से संबंध रखती थी? है ना, गरीब और आदिवासी परिवार से संबंध रखती थी। फिर वो ये बेटा आपके सिविक्स के अति लघु प्रश्न उत्तर हैं और आपके ये है लघु उत्तरीय प्रश्न उत्तर। आपको पता है अति लघु ना तीनों में से आएंगे आपकी सिविक्स, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, लघु भी तीनों में से आएंगे आपकी है ना, वो तीनों बुक्स में से और है। और आपके जो दीर्घ है, दीर्घ भी है ना, इनमें से एनी टू करने के लिए आएंगे। तो आप पेपर को अच्छे से है ना ध्यानपूर्वक जब एग्जाम पेपर मिलेगा उसको पढ़ेंगे। आप इस वीडियो को बेटा ध्यानपूर्वक देखना, जैसे आपके लघु उत्तरीय प्रश्न उत्तर दिए गए हैं, एक मुगल चारबाग की क्या खास विशेषताएं थी, उसकी विशेषताएं बताई गई हैं। जैसे माध्यमिक स्तर पर कितने बच्चे स्कूल छोड़ देते थे, है ना, जब माध्यमिक स्तर आते थे वो बच्चे कितने स्कूल छोड़ देते हैं ना, ये सब बताया गया है। आध दिन में गीले कपड़े सूखने में अधिक समय लेते थे, क्या रीजन है ना, वो सभी में बताया गया। फिर आपका लॉन्ग क्वेश्चन आंसर कौन से, वर्ण आधारित समाज में क्या परिवर्तन आए, है ना, तो ये सब परिवर्तन आपको है ना पॉइंट्स में है ना बताए गए हैं। आप एग्जाम की तैयारी अच्छे से करेंगे, ठीक है बेटा। Best of luck for your exam, ठीक है बेटा, बाय, टेक केयर।